आम तोर पर खर्पतवार के तोर पर उगने वाला मकोई का पौधाज से रसभरी के नाम से भी जाना जाता है। ये जंगली फल जो स्वादिष्ट होने के साथ साथ और सधीय उणों से भी भरपूर होता है। पहले तो मकोई को खर्पतवार के तोर फर ही देखा जाता था लेकिन अब किसान इसकी फोसल भी उगाते हैं। और किसानों को मकोई की खेती से अच्छी कमाई होती है। मकोई का श्राद आमले की तरह दिखा और खटा मीठा होता है। इसके अंदर के बीज टमाटर के बीज की तरह होते हैं। इसका श्राद खटे फल के अलावा कुछ अनानास और चैरी के जैसा होता है। मकोई सरीर के लिए बेहद ही लावकारी होता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन और मेनल्स मदुमे की बीमारी से निजाद दिलाते हैं। इसके अलावा ये मोटापे को रोकने के साथ साथ तिल की बीमारियों को भी दूर रखने में बेहद कारगर है। क्रैसी विग्यान के इंदर नियामतपूर में तैनात ग्रह विग्यान की एक्सपर्ट डॉक्टर विद्य गुप्ता ने बताया कि मकोई में विटामिन सी, हॉलिक एसिड, कैलसियम, फासफोरस, आइरन और विटामिन ए सही तकईब हो सकता तो पाए जाते हैं। इसमें पाए जाने वाला करोटिन एंटी आक्सिडेंट के तौर पर काम करता है। मकोई हाई ब्लड प्रेशर और ह्रदय रोग के लिए कारगर दवा है। इतना ही नहीं इसमें पाए जाने वाले फाइबर की वजह से ये पेट के लिए ब्यहत फाइदे मंद होता है। चुंकि एंटी आक्सिडेंट्स वगरा बहुत अच्छी मातरा में होते हैं इसलिए ये उच्छ रक्तचाप को नियंतरित करने में मदद करता है। साथ ही इसमें फाइबर बहुत अच्छी मातरा में होता है जिसकी वज़ा से ये हमारे पेट के स्वास्त के लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होता है फिर्दै रोग के लिए भी बहुत अधिक फाइदे मंद होता है रसभरी के फलों के साथ साथ इसकी पत्तियां भी हम स्वास्त को बरकरार रखता है और इसमें जो सूजन आ जाती है लीवर में उसमें ये काफी फायदे मंद होता है विशेज कर ये पेट के स्वास्त के लिए बहुत जादा फायदे मंद होता है कब्ज दूर करता है साथ ही ये डायविटीज के रोगियों के लिए बहुत ही में लाए जा सकता है और इसके फलों का भी चून जो है पेट के स्वास्त के लिए काम में आता है रस्भरी के फलों को हमें नियमी तुरूप से खाना चाहिए यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद होता है चूंकि इसमें फाइबर बहुत होता है इसलिए ये पेट के स्वास्त के लिए अच्छा होता ही है साथी ये खिर्दैरोग, उच्छ रक्तचाप, कोलेस्टरॉल वगर में भी बहुत ज्यादा मदद कारी है थाबित होता है तो हमें रस्भरी का सेवन अवस्य करना चाहिए चुँकि ये कुछ ही महिनों में उपलब्द होता है इसलिए इसका सेवन अवस्य करना चाहिए और खेतों में ये जंगली तोर पर उब्रा हुआ होता है जिसकी पत्तियों का हम अर्क बना करके अपने पेट के स्वास्त के लिए उप्योग में ला सकते है